हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Gullu Guggu official पर। कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और आप सब मेरे वीडियो को भी इंजॉय कर रहे होंगे। सबका करवाचौथ बीत गया और ये मेरी करवाचौथ की सेकेंड वीडियो जाएगी, जिसमें मैं आप सबको करवाचौथ की पूजा कैसे करते हैं, करवा माता की, गणेश जी की, इनकी साड़ी जानकारी दूंगी। तो इससे पहले वाले ब्लॉग में आप सबने देखा था कि मैं रेडी हो गई थी, तो ये पहले का ही थोड़ा सा पार्ट्स मैं डाली हूँ। मैं रेडी हो गई थी पर पूरी रेडी नहीं थी और ऐसा कोई भी औरत बिना सिंदूर के कभी रेडी नहीं हो सकती है। तो मैं हमेशा पतिदेव जी से ही कुछ ऐसी चीज़ों पे सिंदूर लगवाती हूँ, जैसे करवाचौथ, तीज, एनिवर्सरी, इन सब मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो इन सब चीज़ों पे मैं हमेशा चाहती हूँ कि पतिदेव जी अपने हाथों से मुझे सिंदूर लगाएं। तो यहाँ पे पतिदेव जी सिंदूर लगा रहे थे और श्रेयसी नहीं थी, तो मैं ये एक कैमरा मैंने खुद से पकड़ रखा और एक वो श्रेयसी के पापा थे, वो आके वीडियो शूट कर रहे थे। मैंने भाभी को बोला था पर वो भैया आके शूट कर रहे थे। तो यहाँ पे पतिदेव जी मुझे सिंदूर लगा दिए और मेरी सुंदरता और बढ़ गई। तो मैं ऐसे ही हमेशा पतिदेव जी से सिंदूर लगवाती रहूँ। तो चलिए पूजा की विधि देखिए आप सब। हे फ्रेंड्स, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कलश बना रही हूँ और कलश पे स्वास्तिक बना रही हूँ। कलश किसी भी बर्तन में बनाई जाती है, जैसे मैं यहाँ पे पीतल का लोटा ले रही हूँ। बहुत लोग मिट्टी का उसमें जैसे कि करवा है उस टाइप का जो बर्तन आता है, पता नहीं उसे क्या बोलते हैं, उसमें भी बना लेते हैं। तो कलश किसी भी चीज़ का बन सकता है, बस कोशिश करनी चाहिए कि कलश में ये स्वास्तिक ज़रूर बनानी चाहिए और साथ ही साथ मौली भी बांधनी चाहिए, जो मेरे से छूट गई है बांधना। और कलश बनाने के बाद मैं कलश के नीचे अष्टदल कुछ बनाया जाता है, अष्टदल कमल जो बन होता है वो बनाया जाता है। तो अगर वो नहीं बनाए तो कम से कम चावल रख दे नीचे, मतलब कुछ भी नीचे रखें उसके ऊपर कलश को रखना चाहिए। तो फिर मैंने वहाँ पे वो चावल रख दिया थोड़ा सा, जो अच्छत जिसको बोलते हैं वो रख दी। उसके बाद अपना करवा वो रख दी कलश। और कलश बनाने के बाद अब उसमें रखने के लिए मैं निकाल रही हूँ वो चावल, अच्छत ही और सुपारी, पैसे, फूल और रोड़ी, चंदन जो भी होते हैं वो सब कुछ डालूँगी, डाल दी हूँ। और उसके बाद ये आम का पत्ता है जिसमें पाँच या तीन होना चाहिए, तो मैं मैक्सिमम पाँच ही रखती हूँ ज़्यादातर। और उसके बाद मैंने यहाँ पे वो कलश बना लिया है और अब उसके ऊपर मतलब चावल रखा जाता है, तो मैं एक प्लेट में चावल रख के और उसके बाद उसमें नारियल रखूँगी। और नारियल कैसे रखेंगे ये आप सब ज़रूर देखिए आगे।
तो मैं फिर बताऊँगी, नारियल में कलेवा बाँध के रखना चाहिए हमेशा। तो मैं नारियल में थोड़ा सा कलेवा लपेटूँगी। मतलब क्यों बांधना चाहिए, क्या होता है वो मुझे नहीं पता, बट कलेवा बाँध के रखना चाहिए। तो मैं ये देखिए, मैंने नारियल को अच्छे से धुल के रखा था तो नारियल में कलेवा भी बाँध के रख दी थी। तो उसके बाद उसमें मैं थोड़ी सी सिंदूर लगाऊँगी, क्योंकि पूजा कर रहे हैं तो उसमें सिंदूर लगा के और नारियल को जो एक साइड जो आप सब देख रहे हैं जिसमें नारियल का वो लगा है, बाल जैसा जो होता है वो लगा है, उसको अपने से जस्ट पीछे की मतलब वो रखना चाहिए। जैसे मैं उसे दीवार की साइड रखूँगी और जो जड़ जैसा जो होता है ना, जहाँ पे से समझिए कि जड़ जो होती है वहाँ वो जड़ अपने साइड रखना चाहिए हमेशा। मैंने कहीं देखा है यूट्यूब पे ही कि मतलब ये देख सकते हैं जो जड़ जैसा है नीचे वो मैं अपने साइड रखी हूँ। वो कहा जाता है कि परिवार की सुख समृद्धि होती है, इसलिए अपने साइड रखना चाहिए। तो मैंने भी वैसे ही रख दिया और उसके बाद करवा में मैं पहले ही भर चुकी हूँ, वो शायद रिकॉर्ड नहीं की हूँ। यहाँ देख सकते हैं गुग्गू की शैतानी। तो करवा में मैंने एक करवा में मैंने पानी भरा है, जिससे कि जब चाँद निकलेगी तो उस पानी से ही चाँद को अर्घ दिया जाता है। तो वो पानी पहले से ही पूजा कर, जब पूजा कर रहे हो आप तो वहाँ पे रख दीजिए। और क्योंकि करवा फेरा जाता है ना, अदला बदली किया जाता है, इस जगह से उस जगह, उस जगह से उस जगह, दोनों करवे को अपने अपनी जगह से बदला जाता है सात बार। तो इसलिए मैं एक में पानी डाली थी चंद जब चाँद को अर्घ देने के लिए, और दूसरे में वो डाली हूँ फरही, जिसको मुरमुरा भी बोलते हैं लोग, वो, और चूड़ा, नया चूड़ा, और साथ ही साथ कुछ मिठाई डाली हूँ। ऐसे लोग कहते हैं कि वो सास को देना चाहिए, बट मेरे यहाँ मम्मी नहीं है तो मैं किसी दूँगी, इसलिए मैं उसमें जो डालती हूँ वो रख देती हूँ। और मतलब अपने से बड़े या फिर जैसे जो मंदिर पे लोग होते हैं ना, गरीब बैठे होते हैं, मैं उनको ले जाके वो सारी चीज़ें दे देती हूँ। और साथ ही साथ मैं यहाँ पे ये वो सीख गिन रही थी, क्योंकि चौदह चौदह सीख डाले जाते हैं। कई सबकी जगह की अपनी अपनी रिवाज होती है, जिनके घर जितना डाला जाता होगा वो उतना ही डाले। जैसे बहुत लोग सात डालते हैं, पूजा ऊपर सात डाली थी, मैं चौदह डालती हूँ, तो चौदह चौदह सीख डाल दी थी। और उसके बाद मैंने बोला था कि मैं भी बोली थी कि पानी भर चुकी हूँ, बट आप देख सकते हैं मैंने पानी नहीं डाला है, क्योंकि मैंने करवे को हाथ में उठाया है और मैं इसी करवे में पानी डाली थी, तो मुझे याद आया कि मैंने पानी नहीं डाला है अभी। तो और एक साइड वो छोटी सी जो फ़ोटो दिख रही है वो करवा माता की फ़ोटो है जो पहले पैम्पलेट जैसा मिलता था। इस बार मैं गई मार्केट तो ऐसा मिला तो मैंने इस बार ऐसा ले लिया। देखते हैं कि अगर ये नेक्स्ट ईयर तक सही रहेंगे तो मैं इसी से पूजा कर लूँगी। ऐसा नहीं कि मैं हर साल चेंज करती हूँ और यही मैं करवा भर रही हूँ, जिसमें कि वो चूड़ा और फरही और साथ ही साथ फ्रूट्स डालूँ, साथ ही साथ मिठाई डालूँगी, मीठा चीज़ें डालते हैं, वो सब भर के और फिर बंद कर देते हैं। उसके ऊपर एक ढक्कन लगी होती है, जिस ढक्कन में भी मिठाई रखा जाता है ऊपर में तो मैं ऊपर में मिठाई रखूँगी। और ये देखिए मैंने, मैं बोल रही थी कि मिठाई रखूँगी तो मिठाई मेरा थोड़ा फ्रिज में रखा हुआ था क्योंकि मेल्ट हो जाती तो इस वजह से मैं नहीं लाई थी अभी भी बाहर। तो मैं हमेशा करवाचौथ की पूजा ऐसी ही करती हूँ। बाकी आप सब कमेंट करके बताइएगा कि आप सब कैसे करते हैं। सो अगर कुछ गलती मेरे से हो रही हो तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और ये लखनऊ की रेवड़ी बहुत प्रसिद्ध है तो मैं ये भी ली थी और ये भी करवा में डाली थी रेवड़ी। और एक और कुछ गट्टा या कुछ मिल रहा था वो मैं नहीं लाई थी, मैं श्रेयसी के साथ गई थी। या पीछे के ब्लॉग आप सबने देखा है तो तो श्रेयसी बोली वो नहीं लीजिए आंटी, ये ले लीजिए, तो मैंने गट्टा ले लिया, गट्टा नहीं लिया सॉरी, और रेवड़ी बस लेकर आई थी। तो मैंने रेवड़ी भी डाला और कुछ मिठाई भी डाली और उसके बाद ऊपर ढक्कन में बस मिठाई रख के मैंने करवा को ऐसे भर के रख दिया। और अब ये करवा मैंने इसलिए मैं अभी भर रही हूँ, पहले से भी भर के लोग रख लेते हैं, लेकिन मैं इसलिए भर रही थी क्योंकि मुझे सूट करना था। तो मैं सब कुछ प्रॉपर सोच रही थी कि दिखाऊंगी जैसे मैंने पूजा किया सो। बाकी आप सब अपना ज़रूर बताइएगा कि क्या क्या मैंने गलत किया है पूजा करने में, सो ताकि मैं नेक्स्ट ईयर से अच्छे से और अच्छे से पूजा कर पाऊँ। लोग ऐसा कहते हैं कि जो घर में चलता आ रहा है वही करना चाहिए, लेकिन पहले के लोगों को इतनी विधि विधान से लोग पूजा नहीं करते थे, तो थोड़ी बहुत जैसे आज लोग अपने ख़यालों को मॉडर्न बना चुके हैं, वैसे ही पूजा में भी अगर कुछ गलती होती आ रही है उसको सुधारना, मेरा मानना वही है कि सुधार कर लेनी चाहिए। अच्छा है कि कुछ गलत हो रहा है, उससे अच्छा है कि थोड़ा सही करके किए करें। और मैं तो ऐसे भी बहुत कम पूजा करती हूँ, ऐसे ऐसे फेस्टिवल ही बस पूजा कर पाती हूँ। बहुत लोग घर में डेली पूजा करते हैं, बट मैं नहीं कर पाती हूँ क्योंकि गुग्गू अभी भी नहीं करने देता है। आप सब देख ही रहे हैं कि अभी भी कैसे परेशान कर रहा है सो, और मैं अभी एडिट कर रही हूँ तब भी मुझे परेशान कर रहा है। और ये मैं कर करवा में एक साइड पानी डाल रही हूँ और मैंने बस एक ही ग्लास उसमें पानी डाला क्योंकि फिर करवे से ना पूरा पानी बाहर आने लगता है, वो छेद जो रहता है उससे, इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी भर के रख दिया। बाकी मैं ऊपर जाके और पानी भर लूँगी, उसके बाद अर्घ दूँगी चाँद बाबा को। तो उसके बाद मेरी ऐसे पूजा करवा भर आ गई थी और अब मुझे पूजा करना था इनकी, करवा माता की। और ये सीख बहुत लोग मैंने देखा कि सीख लगा के नहीं रखते, मैंने वीडियो में देखा है सबके। तो मैं अभी एडिट कर रही हूँ तो बता रही हूँ कि बहुत लोगों को मैंने देखा कि सिक लगा के नहीं पूजा करते हैं, बट मैं हमेशा लगभग सिक लगा के ही पूजा की हूँ। तो उसके बाद मैं अभी भी ऐसे ही करती आ रही हूँ। और यहाँ पे आम का पत्ता मैं फिर से ले रही हूँ क्योंकि मुझे अभी यहाँ पे पूजा करना है गौर गणेश की। वैसे तो उस फ़ोटो में गौर गणेश बन, गणेश जी बने हुए हैं, बट फिर मैं मैं ऐसे मौली से और मौली को लपेट के सुपारी में और हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ गौर गणेश, तो मैं वैसे ही बना ली हूँ और उनकी पूजा करूँगी अभी। तो सबसे पहले हमेशा गौर गणेश की पूजा की जाती है, तो मैं यहाँ पे अभी गौर गणेश की पूजा कर रही हूँ। जैसे विधिवत पूजा होती है, नॉर्मल विधिवत, मतलब एकदम बहुत ज़्यादा नहीं। गौर गणेश की पूजा भी अगर विधिवत बताने लगे तो एक वीडियो उसी में निकल जाएगा। तो मैंने यहाँ पे एक को गौर माना है, एक को गणेश जी माना है। और मैं हमेशा भूल जाती हूँ कि किधर कौन होते हैं, क्योंकि रोड़ी और सिंदूर लगाना होता है, तो मैं हमेशा भूल जाती हूँ। तो फिर मैंने एक बार मेरी नज़र आप सबको दीवार पे गया होगा कि मैं दीवार पे देखी कि कहाँ मैंने क्या लिखा था सो। और ये दीवार पे जो सीता जी राम जी आप सबको देखने को लिखा हुआ देखने को मिल रहा है, ये मेरी तीज वाला ब्लॉग अगर आपने देखा हुआ तो मैं तीज पे बनाई थी, बहुत अच्छा कोहबर बनाना इसको बोलते हैं, वो मैं बनाई थी। अगर आप सबने नहीं देखा है तो मेरे चैनल पे जाकर ज़रूर देखिएगा। तीज का भी मैंने पूरा कैसे पूजा करना चाहिए, विधिवत गांव में लोग कैसे करते हैं, वो मैंने किया। तो अभी मैं यहाँ पे गौर गणेश की पूजा कर रही हूँ। तो सबसे गौर गणेश जी को मैंने, मेरे बगल में एक आंटी रहती थी पहले, वो बताई थी कि गुड़हल का फूल मतलब लाल फूल उनको पसंद है, तो इसलिए मैं गणेश जी को हमेशा लाल फूल से पूजा करती हूँ। और गौर जी को बाकी कोई भी फूल से पूजा करती हूँ, क्योंकि चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है वाइट फूल से, ये मुझे यह पता है। तो मैं कुछ वाइट फूल रख ली थी ताकि मैं चंद्रमा को अर्घ दे पाऊँ उस फूल से। उसके बाद मैंने वहाँ पे फ्रूट चढ़ाया, अक्षत चढ़ाया और पैसे शायद या मैं कुछ करने बोल रही थी पतिदेव जी को, पैसे चढ़ाई, यहाँ पे गौर गणेश को भी पैसे चढ़ाई। और मैं भूल गई थी कि सासू माँ के लिए, मतलब भूली नहीं थी कि साड़ी लिया जाता है, तो ऐसा बोलते हैं कि बस सासू माँ को साड़ी दिया जाता है, बट मैं ऐसा नहीं करती हूँ। मैं जब भी अगर करवाचौथ पे पूजा करती हूँ तो दोनों मम्मी लोग को देती हूँ, अपनी मम्मी को भी देती हूँ और सासू माँ को भी देती हूँ। तो मैं इस बार नहीं कपड़े ली थी तो मैंने पैसे चढ़ा दिया है दोनों माँ के लिए। और तो वो मैं शायद पतिदेव जी से पैसे मांग रही थी कि पैसे ला कर दे दीजिए वहाँ पे, मैं लाना भूल गई थी पूजा करने से पहले।
उसके बाद यहाँ पे मैं अब करवा माता की पूजा करूँगी। तो करवा माता की पूजा भी वैसे ही सबसे पहले मैंने उनको स्नान करवाया फ़ोटो को और उसके बाद जितने भी वहाँ उसमें फ़ोटो बने हुए थे, पिक्चर सबको पूजा की। जो भी उसमें गणेश जी थे, शंकर जी थे, गौरी पार्वती थे और करवा माता थी और भी बहुत से नारायण ये सबसे सबकी मैंने वहाँ पे पूजा की और कुछ लोग भी खड़े थे, जैसे पंडित ये सब होते हैं, उस टाइप का कुछ फ़ोटो में है। तो मैंने वहाँ पे सबके मैं बोली थी कि मैं पैसे मांग रही थी पतिदेव जी से तो ये देखिए पैसे ला कर दे दिए वो, जो मैंने अभी प्लेट में रखा है, मैं उसे भी चढ़ा के रख देती हूँ करवे पे, जो कि सास को दिया जाता है, वो वाले करवे पे मैं रख लेती हूँ उसे भी। और इसके बाद मैं धीरे धीरे करवा माता की पूजा कर रही हूँ। और ये ब्लॉग आप सबको कैसा लग रहा है ये कमेंट में बताइएगा। मैं विधिवत पूजा करने की विधि बता रही हूँ अभी। तो आप सब कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये ब्लॉग आप सबको पसंद आ रहा है या नहीं सो। और ऐसे मैंने सब कुछ चंदन और सिंदूर लगाया, रोड़ी और सिंदूर लगाया सारे जो भी उसमें बने हुए थे उन सबको। और इसके बाद मैं यहाँ पे वो फूल चढ़ाऊँगी और मुझे माला नहीं मिल पाया था इसलिए मैं माला नहीं चढ़ा पाई। और मतलब वस्त्र बोला जाता है तो चुनरी चढ़ाते हैं, बट मैं चुनरी भी नहीं ला पाई थी क्योंकि फ़ोटो लेने गई थी पर मैं भूल ही गई थी कि चुनरी भी लेना है। तो मैंने वहाँ पे कलेवा ही उसमें भी बाँध रखा है ताकि ऐसा होता है कि अगर कुछ कपड़े नहीं मिल रहे हों तो कलेवा बाँध के कि उन्हें वस्त्र मान लेना चाहिए। तो मैंने वही किया और उसके बाद मैं वहाँ पे फूल भी चढ़ा दी और अब वो चढ़ाऊँगी। फल चढ़ाऊँगी तो फल मैंने सब कुछ रखा था और ये जो चढ़ा रही हूँ वो चूड़ी, सिंदूर और बिंदी है जो मैंने खुद के लिए मैं चढ़ाई हूँ। और साथ ही वो पैसे जो देखिए मैंने उस वाले करवे पे रखा जो सासू माँ को देना है। इस करवे में पानी है, उस करवे में वो सब भरा हुआ है तो वो सब भरा हुआ जो है वो तो मैं दे दूँगी कहीं किसी गरीब को या फिर मंदिर पे ले जाकर। तो बाकी जो था उसे मैं पैसे भी उसी पे मैं चढ़ा दी ताकि पैसे दोनों मम्मी को मैं दे दूँ। और अब मैं प्रसाद चढ़ाऊँगी तो प्रसाद में मैंने वो रेवड़ी, फ्रूट्स और कुछ कुछ मिठाई भी चढ़ाऊँगी। तो और उधर रखने की जगह नहीं था तो मैं यहीं पे रखूँगी, बट भोग लगा के रखूँगी। अभी बस मैं उसमें मिठाई डाल रही हूँ, इसलिए यहाँ पे साइड में रखा है। तो पहले मैं मिठाई सब इसमें मैं नहीं इकट्ठा की थी और मैंने दो तीन तरह का मिठाई भी मंगवाया था, बट जो जो मंगवाया था वो कुछ भी नहीं आया, सब अलग अलग मिठाई आ गया था। तो पतिदेव जी को जो पसंद आया वो लेकर आया, क्योंकि मुझे ज़्यादा मिठाई पसंद नहीं है। पतिदेव जी को मिठाई बहुत ज़्यादा पसंद है, वो अपने पसंद से लाते रहते हैं मिठाई हमेशा। तो यहाँ पे मैं सारा मिठाई इकट्ठे फ्रूट ये सबके साथ रख दी। और ऐसे टेबल पे करो ना तो ये तो मैंने गुल्लू का बड़ा वाला टेबल ले रखा है तो थोड़ा स्पेस दिख रहा है। और गुग्गू मुझे परेशान कर रहा था, मैं वही बोल रही थी। ये देखिए मैं ऐसे भोग लगाती हूँ भगवान जी को। मैं डेली भी अगर पूजा करती थी पहले तो मैं ऐसे ही भोग लगाती थी और भगवान जी से आशीर्वाद भी मांगती थी भोग लगाते हुए भी। और उनसे आग्रह करती थी कि आप मेरे घर आए हैं तो मेरा प्रसाद ज़रूर स्वीकार कीजिएगा। तो मैं ऐसे भोग लगाती हूँ हमेशा। और भोग लगाने के बाद में मेरी बारी अब आती है दिए जलाने की। मैं यहाँ पे अपना स्टैंड सही कर रही थी क्योंकि गुग्गू बार बार हिला दे रहा था, रहने नहीं दे रहा था। वो बगल भाभी थी, साक्षी की मम्मी, वो सही कर रही थी। बट वो पीछे बैठी थी तो उनको पता नहीं चल रहा था कि कैमरा कितना कैसे सही हो रहा है या नहीं। सो बाकी मैं अब पूजा तो हो गई है, बस यहाँ पे दीप जला दूँगी, दीप और जो वो आते हैं अगरबत्ती और या फिर धूप बत्ती, वो सब मैं जलाऊँगी यहाँ पे। और गुग्गू को यहाँ पे घंटी बजाना था, वो बार बार वही लेने आ रहा था। उसे लग रहा था कि मैं अब आरती करने वाली हूँ, इसलिए वो लेने आ रहा था। मैंने बोला कि मैं अभी आरती नहीं करूँगी, बट तो तो भी नहीं मान रहा था। उसे बस यही लग रहा था कि मम्मा आरती करेगी। तो मैं यहाँ पे दिए जलाकर और सबसे पहले दिए दो तीन जगह जला, दो दिए मैंने जलाया था, क्योंकि ये चीज़ मैंने आप सबको मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगी कि मैं हमेशा दो तीन दिए जलाती हूँ, एक गणेश जी के पास और एक मतलब जिस भगवान की पूजा होती है नॉर्मली उनके पास, जैसे जन्माष्टमी में लड्डू गोपाल के पास, तीज में गौर गणेश शंकर जी पार्वती के पास। तो वैसे मैं दो दिए जलाती हूँ, लेकिन एक दिया और जलाती थी पहले कलश पे, तो वो तो मैंने बिल्कुल ही बंद कर दिया, कलश पे नहीं दिया जलाती हूँ। तो लेकिन पिछली बार मैं पूजा कर रही थी तो साक्षी की मम्मी मुझे बताई कि तीन दिए नहीं जलाते हैं, तो अब मैं दो ही दिए जला के रखती हूँ ऊपर, पूजा करती हूँ वहाँ पे, और उसके बाद एक ये धूप बत्ती जला देती हूँ। तो ये सब पूजा में मतलब सुगंधित चीज़ों से पूजी पूजा करना चाहिए, ऐसा किताब में भी वर्णन किया गया है। तो धूप बत्ती में हमेशा बहुत लोग धूप बत्ती को नीचे रखते हैं, तो नीचे नहीं रखना चाहिए। मेरे दिमाग में आ रहा था कि मैंने दो ही दिए लगाया है तो फिर छत पे ले जाने के लिए दिया मैं नहीं रख पाई। तो पहले मैंने सोचा कि बंद कर दूँ, फिर मेरे दिमाग में एक ये भी ख्याल आया कि दिया को कभी नहीं बुझाते, जलते हुए दिए को नहीं बुझाना चाहिए। तो मैंने दो दिया यहीं पे लगा दिया और एक दिया मैं फिर से बना लूँगी, वो मैं श्रेषी से बाद में मांग के बनाई थी। तो ऐसे मेरी पूजा कंप्लीट हो गई। तो बस अब बारी थी हवन की। तो मैं हम, हमारे गाँव में ना, बिहार में ना, अगर कोई भी पूजा होता है तो हवन मतलब ज़रूर जलाया जाता है ऐसे। पूजा करने के बाद हवन जलाया जाता है। तो ये मेरे गाँव का ही हवन है, हम गाँव में इसे हुमाद बोलते हैं। तो ये वो है हुमाद। तो मैं इसे यहाँ पे जलाने के लिए छोटा सा बर्तन रखती हूँ मिट्टी का, जो अभी दिवाली आ रही है तो दिवाली में नया नया जलाती हूँ। उसके बाद पूरे साल वो रखती हूँ पूरे साल उसी में जलाती हूँ। बहुत लोग वो भी रखते हैं, हुमाद दानी जो होता है मिट्टी का वो रखते हैं, बट मैं वही रखती हूँ कपटी छोटी सी, क्योंकि वो ईज़िली मुझे छोटा स्पेस में, क्योंकि मेरे पास मंदिर है नहीं तो छोटा स्पेस में वो रखा जाता है इसलिए। और मैं उसे लेके कहीं घूमती नहीं हूँ, वहीं पे बस रखती हूँ, तो इसलिए मैं वहीं पे जलाती हूँ हुमाद। तो मैं नीचे हुमाद जला रही हूँ, जो आप सबको शायद बस लौ से पता चल रहा है कि कुछ जल रहा है, दिख नहीं रहा है। और ये हुमाद गाँव का बहुत अच्छा है, जो मैं अपने मायके से लेकर आई हूँ। हमेशा मैं मायके जाती हूँ तो मम्मी कुछ ना कुछ देती ही रहती है। तो इस इस बहुत दिनों पहले ही मैं लाई हूँ, क्योंकि तीज ये सब सब कुछ त्यौहार हमारा इसी से हो गया। और अभी और रखी हुई भी हूँ। और अब अब तो यहाँ यहाँ रहने लगी हूँ तो बगल की जो श्रेयसी आ गई हैं वो भाभी भी मंगवाती हैं गाँव से मेरे से। तो मैं पिछले बार गई थी तो बहुत सारा ख़रीद कर लाई थी, तो भाभी को भी दे दी। और उसी में से कुछ रखी हुई भी थी, तो वो मेरा अब पूजा में सब ख़त्म हो रहा है, पन्नी में ही रखी हुई थी तब से। पर पन्नी में से भी सुगंध नहीं गया था, बहुत अच्छा ये सुगंधित होता है, बहुत पता नहीं शायद क्या हो, कौन हुमाद का अलग पेड़ ही होता है, उसे क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता पेड़ को। तो वो पेड़ से काट के लाकर बेचते हैं, इसलिए ज़्यादा अच्छा होता है। तो आप सबने ये विधिवत पूजा तो देख लिया, आगे के ब्लॉग में मैं आप सबको इसकी कथा दिखाऊंगी, तो आप सब बने रहिएगा। चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक और शेयर कीजिएगा ताकि दूसरे लोगों को मदद।